एक रिपोर्ट के मुताबिक हर साल फ्लाइट में लाखों लोगों के बैग्स या तो खो जाते हैं या फिर किसी के साथ एक्सचेंज हो जाते हैं, जो थोड़ी बहुत कार्रवाई और शिकायत करके वापस मिल जाते हैं। ऐसे ही नंदन कुमार के साथ हुआ। उनका भी बैग किसी दूसरे यात्री के साथ एक्सचेंज हो गया, जिसको पाने के लिए उन्होंने इंडिगो एयरलाइंस की वेबसाइट को ही हैक कर लिया। दरअसल नंदन रविवार को पटना से बेंगलुरु जा रहे थे, जिसमें उनका बैग किसी दूसरे यात्री से एक्सचेंज हो गया। उन्होंने इंडिगो हेल्पलाइन से मदद मांगकर उस यात्री का नंबर लेने की कोशिश की, लेकिन उनकी कोई मदद नहीं की गई, जिसके बाद उन्होंने इंडिगो की वेबसाइट को ही हैक करके उस यात्री का नंबर खुद ही निकाल लिया और अपना बैग भी एक्सचेंज किया। इसके बाद उन्होंने इस पूरे वाकया की जानकारी ट्वीट करते हुए india एयरलाइंस को भी बताई और हम भी आपको रोजाना ही ऐसी जानकारी बताते रहेंगे। उसके लिए बस आपको infomance को सब्सक्राइब करना है।